जय माता दी दोस्तों, आप देख रहे हैं Asardar Totke. होली के इस पावन पर्व पर करें ये खास उपाय, बन जाएंगे आपके सारे बिगड़े काम। जीवन में कभी भी पैसों की तंगी नहीं होगी। पैसों की होगी ऐसी बारिश कि आप संभाल नहीं पाएंगे। दोस्तों, किसी विशेष समय पर किए गए उपाय शीघ्र एवं अवश्य ही फल देते हैं। यह विशेष समय होली, दिवाली, दशहरा व ग्रहण काल को माना जाता है और इस समय होली का त्योहार आने वाला है। तो इस दिन के लिए हम आपको कुछ खास उपाय बताएंगे जिनसे आपकी सभी तरह की परेशानियां खत्म हो जाएंगी और आपको जीवन में कभी भी पैसों की तंगी का सामना नहीं करना पड़ेगा। आपके व्यापार में भी लाभ होगा और आपके सभी तरह के बिगड़े काम भी बन जाएंगे। तो आइए दोस्तों जानते हैं इन उपायों के बारे में। पहला उपाय, यदि आप किसी भी प्रकार से आर्थिक समस्या में हैं तो होली की रात में चंद्रमा के उदय होने के बाद अपने घर की छत पर आ जाएं। भगवान चंद्रमा को शुद्ध घी के दीपक के साथ धूमबत्ती और अगरबत्ती अर्पित कर कोई भी सफेद मिठाई अर्पण करें। भगवान चंद्रदेव से अपने घर में स्थायी शांति के साथ साथ स्थायी आर्थिक समृद्धि की प्रार्थना करें। बाद में भगवान चंद्रदेव को लगा भोग प्रसाद के रूप में बच्चों में बांट दें। कुछ ही दिनों में आप अनुभव करेंगे कि आपकी आर्थिक परेशानियां कम होकर लाभ की स्थिति बन रही है। यदि अधिक लाभ चाहते हैं तो यह उपाय आप प्रत्येक पूर्णिमा को भी कर सकते हैं। दूसरा उपाय, यदि आपने यह उपाय होली की रात्रि में किया तो इसके प्रभाव से आपको कभी भी आर्थिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। उपाय क्या है, आइए जानते हैं। होली की रात्रि में सबसे पहले अपने घर में या कोई व्यावसायिक जगह हो तो वहां पर सारी लाइट जला दें। वह शाम के समय यानी सूर्य डूबने से पहले दिया बत्ती करें। लक्ष्मी जी का कोई भी मंत्र ग्यारह बार पढ़ें। इसके बाद घर या व्यवसाय की कोई भी कील लाकर जिस स्थान पर होली जलनी है वहां की मिट्टी में दबा दें। अगले दिन उस कील को निकालकर अपने घर या व्यवसाय के मुख्य द्वार के बाहर की मिट्टी में दबा दें। इस उपाय के प्रभाव से आपके घर या व्यवसाय में किसी नकारात्मक शक्ति का प्रवेश नहीं होगा। वह आप पर कभी भी आर्थिक संकट नहीं आएगा और आपके व्यापार को भी उन्नति व तरक्की मिलेगी। लेकिन दोस्तों, यदि आप सोचते हैं कि यह उपाय करना मुश्किल है तो आप क्या करें, जिस दिन होलिका दहन हो उसकी राख को, गर्म राख को अपने घर ले आएं। थोड़ी सी अपने घर के आंगन में उस कील को दबा दें और उसके ऊपर उस राख को रख दें और अगले दिन उस कील से वही उपाय करें जैसे हमने आपको बताया। और यदि आप ऐसा करेंगे तब भी आपको सेम परिणाम ही मिलेंगे। और उस होली की राख को जल में प्रवाहित कर दें। दोस्तों, होली के इन उपायों को करने से आपके सभी तरह के बिगड़े काम बन जाएंगे और आपको जीवन में कभी भी किसी भी तरह की आर्थिक समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।